तो hello everyone and welcome to the online classes. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैंने आप लोगों को protoplast आइसोलेशन और वायबिलिटी चेक करने के तरीके तक हम लोग पढ़ चुके हैं protoplast में। तो आज मैं आप लोगों को protoplast कल्चर के बारे में पढ़ाऊंगी। तो protoplast कल्चर का मतलब क्या होता है, पहले तो ये जानना हम लोगों को जरूरी है। हमने क्या किया था, हमारा एक प्लांट सेल था, प्लांट सेल्स के इर्द गिर्द इसके सेल वॉल होते हैं। सेल वॉल को जब हम सेपरेट कर लेते हैं तो सिर्फ हमारे पास सेल वॉल को सेपरेट करने के बाद जो हिस्सा बचता है उसे हम protoplast बोलते हैं। अब सेल वॉल को अलग करने का जो प्रोसीजर था उसे हम आइसोलेशन ऑफ protoplast बोलते हैं, जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं। एक एंजाइमेटिक मेथड हमने देखा था, एक हमने मैकेनिकल मेथड देखा था। तो आज जो है मैं ये बताने वाली हूँ कि जब protoplast को फाइनली हमने आइसोलेट कर लिया और वायबिलिटी भी चेक कर ली उसकी कि वो जीवित अवस्था में है या नहीं है, उसके बाद इसी protoplast को कल्चर करके किस प्रकार से यूज किया जाता है, किस प्रकार से हम इस protoplast का कल्चर करके पूरा होल प्लांट जो है ग्रो करवा सकते हैं, इसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं। तो जिसमें हम लोग protoplast कल्चर में देखेंगे। तो protoplast कल्चर का जो सबसे फर्स्ट स्टेप है, सबसे पहला स्टेप protoplast कल्चर का, वो ये है कि protoplast एक ऐसा सेल है जो सेल वॉल रहित है, मतलब विदाउट सेल वॉल वाला जो सेल है, plant cell, without cell wall plant cell is known as protoplast. अब पहला जो स्टेप है protoplast कल्चर का वो ये है कि हमको सेल वॉल डेवलप करवाना है। हम लोग सिर्फ अभी आइसोलेट करके सेल वॉल अलग किए हैं कल्चर में, लेकिन वापस से हमको सेल वॉल को डेवलप कराना है। The very first step in protoplast culture is the development of cell wall around the membrane of the protoplast. Protoplast के मेम्ब्रेन के अराउंड सेल वॉल को डेवलप कराना, ये जो है आपका क्या है, सेल वॉल। सेल वॉल को डेवलप कराना सबसे पहला स्टेप होता है protoplast कल्चर का, क्योंकि कल्चर जब करते हैं तो कल्चर इसलिए किया जाता है ताकि वो बढ़े, कोशिकाओं में वृद्धि हो, अपना जो डेंसिटी है उसको बढ़ाए। तो डेंसिटी बढ़ाने के लिए, ग्रो करने के लिए उसको सेल वॉल को ग्रो करना पड़ेगा। सबसे पहले तो वो सेल वॉल ही ग्रो करेगा, उसके बाद क्या होगा, वो सेल डिवीजन करेगा, सेल डिवीजन कर करके अपने आप को नंबर्स में बढ़ाएगा, कैलस बनाएगा, कैलस बनेगा तो फिर कैलस बनने के बाद पूरा एक होल प्लांट डेवलप होगा। तो बट ऑब्वियस है कि पहला जो स्टेप रहेगा protoplast कल्चर का, the very first step will be the, the development of cell wall around the membrane of protoplast. Protoplast के मेम्ब्रेन के इर्द गिर्द, मेम्ब्रेन के अराउंड सेल वॉल का डेवलपमेंट होना protoplast कल्चर का पहला स्टेप है।
This is followed by the cell division that gives rise to a small colony. और ये प्रोसेस क्यों होगी, कैसे होगी? क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि आपके पास अगर पेट्री प्लेट है, पेट्री प्लेट में आप लोग जब बैक्टीरियल कल्चर करते हैं तो आप कैसे करते हैं? आप अगर नॉर्मली जो एयर से आइसोलेट करते हैं तो एयर में एक्सपोज करके रखते हैं, फिर पानी से करते हैं तो पूरा आप क्या करते हैं, कंप्लीट फैलाते हैं, फिर जिगजैग ऐसे स्टिकिंग कर देते हैं। फिर दूसरे दूसरे दिन आके देखते हैं तो पूरी जो कॉलोनीज है वो बैक्टीरियल कॉलोनीज आप लोगों को शो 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 होती है, मतलब दिखाई देती है। तो उसी प्रकार से देखे जाए तो इसमें कैसे होगा, इसमें अगर पूछा जाए आ, मतलब ऐसे इसमें अगर बताया जाए तो आपका जो सेल protoplast है, आपने अपने protoplast को इसमें डाल दिया है, ठीक है, आपने अपने protoplast को डाल दिया एक सूटेबल कल्चर मीडियम में, और आप कल्चर कर रहे हैं। कल्चर करने के बाद जो सबसे पहला जो क्या होता है स्टेप, वो होगा सेल वॉल का डेवलपमेंट होना। सेल वॉल का डेवलपमेंट लेकिन होगा कैसे, वो होगा आपके सेल डिवीज़न से, ठीक है। जो protoplast है उनमें कोशिका विभाजन होगा, कोशिका विभाजित होती है तो क्या होगा कि वो अपने आप को नंबर्स में बढ़ाती है। तो सबसे पहला स्टेप पहले सेल डिवीज़न होगा, सेल डिवीज़न होगा तो वो छोटे छोटे स्मॉल कॉलोनीज जो है वो आएँगी, सेल की छोटी छोटी कॉलोनीज आएँगी, ठीक है। With suitable manipulation of nutritional physiological condition the cell colonies may be grown continuously as cultures और रीजनरेटेड टू होल प्लांट। अब जैसे जैसे आपका मीडिया, आपने जो मीडिया बनाया है वो मीडिया आपका बहुत अच्छा होना चाहिए, क्यों? क्योंकि उसमें अच्छे भरपूर मात्रा में, प्रचुर मात्रा में हर एक चीज उपस्थित होनी चाहिए, न्यूट्रिएंट होना चाहिए, क्योंकि न्यूट्रिएंट अच्छा रहेगा, अच्छे अच्छा न्यूट्रिएंट रहेगा तो आपका ज़ाहिर सी बात है कि आपका सेल वॉल भी, आपका जो सेल डिवीज़न है वो भी अच्छे से होगा। सेल डिवीज़न होगा तो छोटी छोटी कॉलोनीज आएगी, छोटी छोटी कॉलोनीज आएगी तो सेल वॉल डेवलप होगा, सेल वॉल जब आ जाएगा फिर से सेल डिवीज़न होगा और फिर वो और संख्या में बढ़ाएँगे अपने आप को, और नंबर्स में बढ़ाएँगे, तो जिससे आपका होल प्लांट जो है वो जनरेट होगा, रीजनरेशन हो रहा है पूरे होल प्लांट का एक protoplast से, ठीक है। तो protoplast को कल्चर जब किया जाता है तो यूजुअली मीडिया जो लिया जाता है वो या तो सेमी सॉलिड अगार होगा या तो फिर लिक्विड मीडियम यूज किया जाता है। तो आपका सेमी सॉलिड अगार हो गया तो वो किस प्रकार का रहेगा, आपका जो आप लोग नैम बनाते थे ना, नैम मीडिया, सेम उसी प्रकार का एक सेमी सॉलिड अगार के जैसे रहेगा। या तो फिर आप यूज कर सकते हैं एक लिक्विड मीडियम, जिसे हम सस्पेंशन कल्चर भी बोलते हैं, लिक्विड मीडियम भी यूज कर सकते हैं आप किसके लिए, protoplast के कल्चर के लिए। तो इस प्रकार से protoplast के सेमी सॉलिड अगार या फिर लिक्विड मीडियम को प्रिफर किया जाता है। Sometimes protoplasts are first allowed to develop cell wall in liquid medium and then transferred to agar media. इसमें एक और तरीका है प्रोसीजर जो किया जाता है।
वो एक और तरीके से किया जाता है कि सबसे पहले तो हमको क्या चाहिए रहता है, सेल वॉल चाहिए रहता है, क्योंकि सेल वॉल जब डेवलप होगा उसके बाद ही आगे की प्रोसीजर होगी। तो कई बार क्या किया जाता है, एक लिक्विड मीडियम में protoplast को पूरा इंसर्ट करवा दिया जाता है, पूरा protoplast को हमने डाल दिया, ये हमारा लिक्विड मीडियम था, ठीक है। लिक्विड मीडियम में जैसे हमने protoplast को डाला, उसके कुछ टाइम बाद सेल वॉल डेवलप होना स्टार्ट होगी। जब सेल वॉल पूरे डेवलप हो जाएँगे तब क्या करेंगे, हम एक दूसरा पेट्री प्लेट में हम क्या करेंगे, ये solid semi solid agar medium डालेंगे, जो कि हमारा जैसे नैम मीडिया दिखता है वैसे ही सेमी सॉलिड रहेगा, ठीक है। तो सेमी सॉलिड वाले मीडियम में हम तब डालेंगे जब ये पूरे सेल वॉल डेवलप हो जाएँगे। तो हम दो तरीके से कर, दो चीज करेंगे, लिक्विड मीडिया पहले यूज करेंगे जिसमें protoplast को इसलिए डालेंगे ताकि सेल वॉल का डेवलपमेंट पूरा हो जाए। अब सेल वॉल का डेवलपमेंट जब पूरा हो जाएगा, इसमें पूरे जो आपके सेल वॉल के इर्द गिर्द सेल वॉल आ जाएगी, पूरे protoplast के इर्द गिर्द सेल वॉल आ जाएगी, उसके बाद आप इसको किसमें ट्रांसफर कर देंगे, आप इसको ट्रांसफर कर देंगे अपने सेमी सॉलिड अगार मीडियम में, ठीक है। ये तो हमने सेल वॉल को डेवलप पहले लिक्विड मीडियम में कराया, उसके बाद फर्दर डेवलपमेंट के लिए, आगे की डेवलपमेंट के लिए हमने क्या किया कि हमने हमारा जो सेल वॉल था, जो हमारा सेमी सॉलिड मीडिया था, उसको हमने यूज किया। एक मिनट, तुम क्या किए हो, मेरा टिफिन को तुम अपने में डाले हो,
तुम्हारा टिफिन मेरा टिफिन
तुम्हारा टिफिन कहाँ है?
तो तुम तो यहीं खाओगे ना। मेरा टिफिन ये अब इसमें पैक है।
हाँ, तो इस प्रकार से कुछ आपका protoplast की कल्चर की आ, मैं, का, का, का मेथड है जो मैंने एक नॉर्मल फ्लो लाइन में बताया आप लोगों को। तो जैसा कि आप लोगों ने बताया, आप लोगों ने देखा कि लिक्विड मीडियम में पहले यूज किया जाता है सेल वॉल डेवलप कराने के लिए, उसके बाद हम उसको सेमी सॉलिड अगार मीडियम में वापस से इंसर्ट करवा देते हैं, मतलब डाल देते हैं ताकि आगे की डेवलपमेंट हो। अब जो अगार कल्चर यूज किया जाता है, अगार कल्चर अगर हम यूज करते हैं तो उसके बारे में देखते हैं, अगार कल्चर के बारे में। अगार कल्चर, तो अगार कल्चर अगर हमको करना है protoplast के लिए तो सबसे फ्रीक्वेंटली यूज होने वाली चीज है एगरोस। आप लोगों ने एगरोस पहले भी यूज किया हुआ है जेल बनाने के लिए। आप लोगों ने जब डीएनए को रन कराने के लिए सेकेंड ईयर में जितने भी एक्सपेरिमेंट किए हैं, आप लोगों ने एगरोस से जेल बनाए हैं। तो एगरोस को मोस्ट फ्रीक्वेंटली यूज किया जाता है अगार के रूप में, ठीक है, used agar to solidify the culture media. और इसको क्यों यूज किया जाता है? सॉलिडिफाई करने के लिए, ठीक है। तो एगेरोज जो है, एगरोज में ये क्वालिटी पाई जाती है कि वो मीडिया को सॉलिडिफाई कर सकता है, ठीक है। तो एगरोज को, अगार और एगरोज एक ही चीज है, कंफ्यूज नहीं होंगे। एगरोज हम यूज कर रहे हैं हमारे मीडिया को सॉलिडिफाई करने के लिए। The concentration of the agar should be such that it forms a soft agar gel. एक चीज का बहुत ध्यान रखना होता है कि आपका जो एगरोज है उसको आप इतनी मात्रा में लें, जब कभी भी आप अपना कल्चर मीडियम बना रहे हैं, अगर protoplast कल्चर करना है तो जब कभी भी आप कल्चर मीडिया बना रहे हैं तो कल्चर मीडिया बनाने के लिए एग्रोस की जो क्वांटिटी है, ठीक है, मतलब या फिर जो कंसंट्रेशन है वो इतना कंसंट्रेशन में होना चाहिए एग्रोस कि एक सॉफ्ट, आपका सॉफ्ट अगार जेल बने। क्योंकि अगर आपने एग्रोस की क्वांटिटी को बहुत ज्यादा एक्सट्रीम में बढ़ा दिया तो उससे होगा क्या कि जेल तो बन जाएगा लेकिन बहुत ज्यादा एकदम ठोस वाला, एकदम सॉलिड जेल बनेगा, एकदम जो जो सॉफ्ट नहीं रहेगा, एकदम ज्यादा एकदम हार्ड वाला रहेगा, ठीक है। तो एक ये होगा प्रॉब्लम। और अगर आपने बहुत ज्यादा कम क्वांटिटी में ले लिया तो आपका जो मीडिया है वो बहुत ज्यादा लचीला बनेगा कि अगर आप उस पर स्ट्रिकिंग करेंगे या फिर अगर आप उसको एक्सपोज करेंगे या फिर उसमें इनोकुलेशन करेंगे तो वो टूट जाएगा, ठीक है। तो इसलिए जो है एगरोस की जो क्वांटिटी है ये बहुत मैटर करती है कि आपने कितनी क्वांटिटी में उसे लिया है, कंसंट्रेशन कितना रखा है आपने, और इतना कंसंट्रेशन लें कि सॉफ्ट अगार जेल बने when mixed with the protoplast suspension, ताकि हम protoplast जब मिक्स करें उसमें तो टूटे भी नहीं और वो सही भी रहे। तो ये चीज का खास ध्यान रखना रहता है। The plating of protoplast is carried out by Bergman cell plating technique. एक बर्जमैन सेल प्लेटिंग टेक्निक होती है, जैसे आप लोग pour plate method, stick plate method, zigzag method, इस प्रकार के प्लेटिंग मेथड्स आप लोगों ने देखे होंगे जब आप लोगों ने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा आप लोगों के प्रैक्टिकल्स में। उसी प्रकार एक प्लेटिंग मेथड होती है बर्जमैन प्लेटिंग टेक्निक। ये जो बर्जमैन प्लेटिंग टेक्निक है ये यूज की जाती है किसमें, अगर आपका protoplast का कल्चर किया जाता है तो इस प्लेटिंग टेक्निक के जरिए आपके मीडिया में प्लेट किया जाता है आपके एगो आ, ये protoplast को, ठीक है। एक सेकेंड सुयश, हाँ, तो ये बर्जमैन प्लेटिंग टेक्निक के जरिए हमारे protoplast को जो हमने आइसोलेट करके रखा हुआ है उसे हम लोग प्लेटिंग, इस प्लेटिंग मेथड के जरिए सेल प्लेट करते हैं। In agar culture, the protoplast, protoplast remain in a fixed position. अगर हम अगार कल्चर यूज कर रहे हैं, मतलब सेमी सॉलिड मीडिया यूज कर रहे हैं, तो जब हम protoplast को इसमें प्लेट करते हैं तो आपका ये आपका पेट्री प्लेट है आपका, जिसमें आ, एक सॉफ्ट अगार जेल बन के रेडी है सेमी सॉलिड मीडिया। अब जब इसमें हम इंसर्ट करवाएँगे हमारे protoplast को, हमारे protoplast को जब इंसर्ट करवाएँगे तो जो हमारा protoplast है अगार कल्चर में एक फिक्स्ड पोजीशन में रहना चाहिए। मतलब अगर हमने यहाँ पर इंसर्ट करवाया है तो वो यहीं पर ही रहना चाहिए, ठीक है। The protoplast remain in a fixed position, divide and form cell clones. वो एक ही जगह पर रहता है और वो वहाँ से हटेगा नहीं। आपने एक जगह पे उसे प्लेट कर दिया बर्जमैन प्लेटिंग टेक्निक के द्वारा, प्लेटिंग करने के बाद आपने उसे इंक्यूबेशन में छोड़ दिया। इंक्यूबेशन में छोड़ने के बाद जो आगे की प्रोसीजर करने के लिए आप क्या, आप इंक्यूबेशन कर रहे हैं तो इंक्यूबेशन में तो आप बार-बार एक बार खोल कर देखते हैं कि कहीं से कंटामिनेशन तो नहीं आया है कुछ। तो एक चीज का ध्यान, एक चीज होती है इसमें कि आपका जो protoplast है, जो आपका जिस पोजीशन पे आपने रखा था वो उसी पोजीशन पे रहेगा, पोजीशन चेंज नहीं करेगा, वो वहीं डिवाइड होगा और बहुत सारे सेल के क्लोन्स बनाना स्टार्ट करेगा, सेल के लम्प्स बनाएगा, ठीक है, सेल की कॉपीज बनाना स्टार्ट करेगा। The advantage with agar culture is that clumping of protoplast is avoided. इसमें क्या होता है ना कि क्लम्पिंग नहीं होती, उलझते नहीं है सेल्स जो है एक दूसरे से। protoplast जो है क्लम्पिंग नहीं होती, बहुत ज्यादा झुंड तो बने, सेल तो बनेंगे बहुत सारे, लेकिन उलझने वाला काम नहीं होता है protoplast के साथ। तो ये एक एडवांटेजेस होता है अगर आप लोग अगार कल्चर यूज कर रहे हैं तो, क्योंकि लिक्विड कल्चर में थोड़ा सा प्रॉब्लम रहता है उलझने का और, अ, इसका क्या बोलते हैं क्लम्पिंग का। तो इस प्रकार से ये हुआ आपका अगार कल्चर। अब अगार कल्चर के बाद हम लोग देखेंगे लिक्विड कल्चर के बारे में। लिक्विड कल्चर, तो liquid culture is the preferred method for protoplast cultivation for the following reason. अब अगर जो protoplast कल्चर करते हैं, जो साइंटिस्ट protoplast कल्चर करते हैं या फिर प्लांट ब्रीडर्स कर रहे हैं, तो प्लांट ब्रीडर्स हो या साइंटिस्ट हो, सबसे प्रिफरेबली अगर दोनों में से यूज किया जाए, अगार कल्चर किया जाए या लिक्विड कल्चर, तो सबसे ज्यादा प्रिफर्ड जो है वो लिक्विड कल्चर होता है।
protoplast के कल्टीवेशन के लिए, मतलब आपके protoplast के कल्चर के लिए। तो लिक्विड मेथड जो है, लिक्विड कल्चर जो है, वो इसलिए प्रिफर किया जाता है क्योंकि कुछ रीजंस हैं, कुछ इंपॉर्टेंट कुछ कुछ रीजंस हैं। जैसे पहला रीजन जो है वो ये है क्योंकि it is easy to dilute dilute and transfer. ये इजीली जो है डाइल्यूट हो जाते हैं, इजीली इसको हम डाइल्यूट कर सकते हैं, मिला सकते हैं और साथ में आसानी से हम इसे ट्रांसफर कर सकते हैं। ठीक है, अगर हमको एक पेट्री प्लेट या एक टेस्ट ट्यूब से दूसरे टेस्ट ट्यूब में ट्रांसफर करना है तो हम वो भी कर सकते हैं। तो ट्रांसफर में इजीली इजीली हो जाता है ट्रांसफर और साथ ही साथ इजीली डाइल्यूट हो जाते हैं जो आपके protoplast रहते हैं इसमें, इसलिए आपका लिक्विड मेथड एक ये रीजन हुआ। दूसरा रीजन है density of the cell can be manipulated as desired. जो सेल की डेंसिटी है, सेल का जो घनत्व है, जितना आप चाहते हैं कि इतना घनत्व हो सेल का, कि नंबर में अगर बढ़ रहे हैं सेल्स तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, तो वो जो प्रॉब्लम है वो आपका प्रॉब्लम नहीं होता है। सेल की डेंसिटी जितना चाहे जो है बढ़ सकती है, जितना डिजायर्ड होता है उतना जो है मैनिपुलेट हो सकता है लिक्विड कल्चर में। जबकि अगार कल्चर में क्या है, एक पर्टिकुलरली इतना ही दायरा हमको मिला है, उतने ही दायरे में जो है आपका जो सेल है वो मैनिपुलेट होंगे, वो बढ़ेंगे नंबर में। लिक्विड में लेकिन अच्छे खासे डेंसिटी जो है, घनत्व वो बढ़ता है सेल का। तीसरा एक रीजन है, इसी के पीछे ही एक और रीजन है, for some plant species the cells can not divide in agar medium. कुछ प्लांट की प्रजातियाँ जो होती हैं उनके जो protoplast होते हैं, ठीक है, कुछ प्लांट स्पीशीज के जो protoplast होते हैं वो इन अगार कल्चर्स में ग्रोथ नहीं कर सकते, वो अगार कल्चर में कल्चर नहीं किए जा सकते, पॉसिबल ही नहीं है अगार मीडियम में कल्चर होना, डिवाइड होना उनका, ठीक है। इसीलिए उनको, उनके लिए क्या करना होगा, उनके लिए हमको लिक्विड कल्चर ही लेना होगा, क्योंकि हमारे पास तो ऑप्शन भी तो दूसरा लिक्विड कल्चर ही है और तो कोई दूसरा ऑप्शन है ही नहीं, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज है कि लिक्विड कल्चर यूज किया जाता है आपके protoplast के कल्चर के लिए। उसके बाद जो है नेक्स्ट है osmotic pressure of liquid medium can be altered as desired. जो लिक्विड कल्चर रहता है, लिक्विड कल्चर के लिए जब हम लिक्विड मीडिया यूज करते हैं तो इसका जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है उस ऑस्मोटिक प्रेशर को हम लोग ऑल्टर कर सकते हैं अपने हिसाब से कि कितना ऑस्मोटिक प्रेशर रहना चाहिए। क्यों? ताकि हम डाइल्यूशन कर सकें, जितना हमको गाढ़ा रखना है, जितना हमको पतला रखना है, उसके हिसाब से ही उसका ऑस्मोटिक प्रेशर बनेगा। तो वो हमारे हाथ में रहता है कि ऑस्मोटिक प्रेशर को ऑल्टर करना, ठीक है, कम करना, बढ़ाना। तो ये एक भी, एक ये भी रीजन है कि लोग ज्यादा प्रिफर करते हैं protoplast कल्चर के लिए लिक्विड कल्चर को। अब ये तो था आपका अगार कल्चर हो गया, लिक्विड कल्चर हो गया। अब हम कल्चर मीडिया देखेंगे।
साक्षी क्लास में हो ना बेटा तुम? साक्षी?
Yes ma'am. Yes ma'am.
हम्म, नमन क्लास में हो ना?
Yes ma'am.
Rishideep?
Yes ma'am.
Sushmita?
Yes ma'am.
Himshikha?
Yes. Yes.
हम्म ठीक। गायत्री, संगीता?
Yes ma'am. Yes ma'am.
हम्म चलो ठीक है। तो अभी हमने देखा कि अगार मीडियम के क्या क्या फायदे हैं, अगार मीडियम हम करते हैं तो क्या हो सकता है। दूसरा हमने देखा कि अगर हम लिक्विड मीडिया यूज कर रहे हैं तो उसके क्या फायदे हैं, लिक्विड मीडिया को क्यों प्रेफर किया जा रहा है। अब हम एक्चुअल में देखेंगे हमारा कल्चर मीडिया। कल्चर मीडिया मतलब वो, ये मीडिया हमारा मेन मीडिया है। अब इसको कल्चर मीडिया को चाहे हम लिक्विड में बनाएँ चाहे हम सॉलिड में बनाएँ, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो कल्चर मीडिया जो है, अगर हमको protoplast कल्चर के लिए यूज करना है तो कोई भी protoplast कल्चर हो या नॉर्मल प्लांट टिश्यू कल्चर हो या ऑर्गेनोजेनेसिस हो या सोमैटिक एम्ब्रियोजेनेसिस हो, हर एक चीज का सिंपल सा फंडा है कि आप लोग का जो कल्चर मीडिया है उसका न्यूट्रिशनल कंपोनेंट, न्यूट्रिशनल कंपोनेंट ये बहुत मैटर करता है कि कैसा न्यूट्रिशन मिल है उसका, उस पर्टिकुलर मीडिया में किस प्रकार का न्यूट्रिशन उसमें पाया जा रहा है, कैसा न्यूट्रिशन उसमें जला। जैसे आप लोग अगार भी जब बनाते थे तो अगार के जो मेन इंग्रेडिएंट, इंग्रेडिएंट्स जैसे पेप्टोन है आपका, आपका बीफ एक्सट्रैक्ट है, आपका एन ए सी एल है और आप लोग का जो, उम, अगार है, ये बहुत सारी चीजें हैं जो जितनी भी कंपोनेंट्स डलते हैं इनमें से अगर एक भी कंपोनेंट मिस होता है, जैसे बीफ एक्सट्रैक्ट ही अगर मिस हो जाएगा तो क्या आपका नैम मीडिया बन पाएगा? बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा, जाहिर सी बात है। इसलिए न्यूट्रिशनल कंपोनेंट हर एक चीज का, हर एक कंपोनेंट का सही मात्रा में होना और, और आ, जरूरी है होना, रहना, क्योंकि अगर एक भी अगर मिस होता है या फिर अगर कुछ कम मात्रा में रहता है तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। तो उस कल्चर मीडिया का न्यूट्रिशनल कंपोनेंट और साथ ही साथ उसका ऑस्मोटिकम, ठीक है, ये चीजें जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं अगर आप कल्चर कर रहे हैं किसी भी चीज का, चाहे protoplast कल्चर ही क्यों ना हो। अभी तो खैर हम लोग protoplast कल्चर पढ़ रहे हैं, तो protoplast कल्चर के लिए हो, प्लांट टिश्यू कल्चर के लिए हो, ऑर्गेनोजेनेसिस के लिए हो, चाहे किसी भी चीज के लिए हो, जरूरी है कि आपका न्यूट्रिशनल कंपोनेंट और उसका ऑस्मोटिकम बहुत अच्छा हो। अगर न्यूट्रिशनल कंपोनेंट की बात की जाए तो न्यूट्रिशनल कंपोनेंट में आप लोगों का protoplast के लिए अगर protoplast का कल्चर करना है तो तो protoplast के कल्चर के लिए जो कल्चर मीडिया यूज किया जाता है उसका nutritional component as it is वैसा ही होना चाहिए जो हम लोग पीटीसी में यूज किए थे, मतलब जो प्लांट टिश्यू कल्चर में यूज होता है, ताकि उसमें कैलस ग्रो हो सके, ठीक है। तो यूजुअली हम लोग पीटीसी में क्या सबसे ज्यादा यूज करते हैं, एमएस मीडिया, ठीक है। एमएस मीडिया का फुल फॉर्म क्या है, Murashige and Skoog, Murashige and Skoog media, ठीक है। तो ये मुराशिग एंड स्कूग मीडिया यूज कर सकते हैं हम लोग, और आपका बी फाइव मीडिया यूज करते हैं, निश्च मीडिया यूज कर सकते हैं, वाइट्स मीडिया यूज कर सकते हैं, जो हमारा पीटीसी में ज्यादा प्रिफरेबल है। सबसे ज्यादा तो एमएस मीडिया यूज किया जाता है, और आप लोगों को जब मैं एक्सपेरिमेंट करवाऊंगी तो एमएस मीडिया का ही करवाऊंगी, ठीक है। तो ये मेथड्स हैं तो हम लोग जो है कर सकते हैं। आप लोगों की क्लासेस खत्म होने वाली है ना, लेस देन वन मिनट मुझे शो कर रहा है, बीच में बंद हो सकती है। तो ये आपका कल्चर मीडिया में हम लोग सेम मीडिया यूज करते हैं जो हम लोगों ने प्लांट टिश्यू कल्चर में यूज किया था, क्योंकि ये प्लांट वाला ही प्रैक्टिकल्स है, मतलब प्लांट वाला ही एक्सपेरिमेंट है। और दैट टू क्या है कि इसमें हमको कैलस ग्रो करना है, तो कैलस ग्रो जिसमें अच्छे से होता है तो वो किसमें होता है, मुराशिगंज स्कूग मीडिया में।